हाय फ्रेंड्स, welcome. आप सभी का RB Campus चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम विलोम शब्द यानी Antonyms करेंगे। फ्रेंड्स, यह हिंदी की वीडियो है और हिंदी जिस भी एग्जाम में पूछी जाती है उसके लिए यह बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो है, क्योंकि इस वीडियो से आपके कम से कम पाँच नंबर बनते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं वीडियो। फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही साथ कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं। डियर फ्रेंड्स, सबसे पहले हम विलोम शब्द यानी Antonyms यानी विपरीत शब्द यानी उल्टा शब्द के बारे में जानेंगे, यानी उसकी परिभाषा जानेंगे। फ्रेंड्स, विलोम शब्द की परिभाषा एक दूसरे के विपरीत या उल्टा अर्थ देने वाले शब्दों को विलोम शब्द कहते हैं यानी Antonyms कहते हैं। अर्थात जो शब्द किसी दूसरे शब्द का उल्टा अर्थ बताते हैं उन्हें विलोम शब्द या विपरीतार्थक शब्द कहते हैं। जैसे हार का जीत, आय का व्यय, आज़ादी का गुलामी, नवीन का प्राचीन शब्द एक दूसरे के उल्टे अर्थ प्रदान करने वाले शब्द हैं। अतः इन शब्दों को विलोम शब्द कहते हैं। डियर फ्रेंड्स, एक बार फिर से मैं रिपीट कर दे रहा हूँ विलोम शब्द की परिभाषा को। एक दूसरे के विपरीत या उल्टा अर्थ देने वाले शब्दों को विलोम शब्द कहते हैं यानी Antonyms कहते हैं। फ्रेंड्स, Antonyms इंग्लिश वर्ड है और विलोम शब्द का इंग्लिश में मतलब Antonyms होता है। उन्हें विलोम शब्द या विपरीतार्थक शब्द कहते हैं। जैसे हार जीत यानी हार का जीत, आय का व्यय, आज़ादी का गुलामी, नवीन का प्राचीन यानी नया का पुराना। यह शब्द एक दूसरे के उल्टे अर्थ प्रदान करने वाले शब्द हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे उल्टे नहीं होगा, उल्टे होगा, आधा ल होता है उल्टे में, तो आप सही कर सकते हैं। अतः इन शब्दों को विलोम शब्द कहते हैं। फ्रेंड्स, विलोम शब्द यानी Antonyms का अर्थ होता है उल्टा या विरोधी अर्थ देने वाला। अर्थात विलोम शब्द अपने सामने वाले शब्द के हमेशा विपरीत यानी उल्टा अर्थ प्रकट करते हैं। लिंग परिवर्तन के द्वारा विलोम शब्द जैसे भाई का बहन यानी भाई बहन, राजा रानी, वर वधू, लड़का का लड़की, गाय का बैल आदि विलोम शब्द हैं।
विभिन्न जातीय शब्दों द्वारा विलोम शब्द जैसे अधम, उत्तम, अधिकतम यानी ज़्यादा, न्यूनतम यानी कम, अनुराग, विराट, अनुराग का विराट होता है, आज़ाद का गुलाम होता है, आगे का पीछे होता है। यह सारे विलोम शब्दों के उदाहरण हैं। समास के पद बनाकर विलोम शब्द, जैसे समास के पदों को बनाकर विलोम शब्द ऐसे होते हैं जैसे नश्वर का अनश्वर, आदि का अनादि, संभव का असंभव इत्यादि। ये सारे विलोम शब्द हैं। इसके बाद फ्रेंड्स एक बार फिर से मैं आपको बता देता हूँ, विभिन्न जातीय शब्दों द्वारा विलोम शब्द यानी जातीय शब्दों द्वारा विलोम शब्द जैसे अधम का उत्तम, अधिकतम का न्यूनतम, अनुराग का विराट, आज़ाद का गुलाम, आगे का पीछे आदि। समास के पद में यानी समास के पद बनाकर विलोम शब्द यानी Antonyms वर्ड्स जैसे नश्वर का अनश्वर, आदि का अनादि, संभव का असंभव आदि होते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स तो चलिए फ्रेंड्स अब हम शुरू करते हैं विलोम शब्द यानी Antonyms यानी विपरीत या उल्टा शब्द। फ्रेंड्स इसमें हम शब्द और उसके विलोम शब्द जानेंगे। शत्रु का मित्र यानी फ्रेंड्स शत्रु शब्द का विलोम शब्द मित्र होता है। रात का दिन यानी फ्रेंड्स रात का विलोम शब्द यानी Antonyms दिन होता है। अमृत का विष, अमृत का विलोम शब्द फ्रेंड्स विष होता है। प्रकाश का विपरीत यानी विलोम शब्द अंधकार होता है। तम का उजाला होता है यानी तम का मतलब अंधेरा और उजाला का मतलब उजाला होता है, यानी तम का विपरीत या फिर विलोम शब्द उजाला होता है। इच्छा का अनिच्छा होता है। और आठवें नंबर पर अल्पायु का दीर्घायु यानी अल्पायु का मतलब कम आयु वाला, दीर्घायु का मतलब ज़्यादा आयु वाला, यानी अल्पायु का विलोम शब्द दीर्घायु होता है। इसके बाद नौवें नंबर पर अनुराग। फ्रेंड्स अनुराग का विलोम शब्द विराग होता है, सॉरी वहाँ पे विराट हो गया था, विराग होता है। इसके बाद फ्रेंड्स दसवें नंबर पर उत्कर्ष का अपकर्ष होता है, यानी उत्कर्ष शब्द का विलोम शब्द अपकर्ष होता है। इसके बाद फ्रेंड्स ग्यारहवें नंबर पर आदि का अंत होता है और आदि का अनादि भी होता है।
इसके बाद बारहवें नंबर पर आगामी। आगामी का गत होता है। आगामी का मतलब आने वाला, गत का मतलब पिछला। फ्रेंड्स, एक बार फिर से मैं रिपीट कर दे रहा हूँ। शत्रु का मित्र यानी शत्रु शब्द का मित्र शब्द विलोम शब्द होता है। रात का दिन, अमृत का विष, प्रकाश का अंधकार, तम यानी अंधेरा का उजाला, इच्छा का विलोम शब्द अनिच्छा, अल्पायु का दीर्घायु, अनुराग का विराग, उत्कर्ष का अपकर्ष, आदि का अनादि यानी अंत, और बारहवां आगामी का गत यानी आगामी वर्ष का गत विलोम शब्द होता है। इसके बाद बारहवें के बाद तेरहवें नंबर पर, तेरहवें नंबर पर उत्थान। फ्रेंड्स, उत्थान का विलोम शब्द पतन होता है। चौदहवें पे आग्रह। आग्रह का विलोम शब्द दुराग्रह होता है। क्या होता है फ्रेंड्स? आग्रह का विलोम शब्द दुराग्रह। इसके बाद पंद्रहवें नंबर पर एकता। एकता का विलोम शब्द अनेकता होता है। इसके बाद फ्रेंड्स सोलहवें नंबर पर अनुज यानी सबसे छोटा, और अनुज का विलोम शब्द अग्रज होता है। सत्रहवें नंबर पर आकर्षण। आकर्षण का विलोम शब्द विकर्षण होता है। इसके बाद अठारहवें नंबर पर उद्यमी यानी उद्यमी यानी उद्योगपति यानी मेहनत करने वाला, उसका विलोम शब्द आलसी होता है, यानी उद्यमी का विलोम शब्द आलसी। इसके बाद उन्नीसवां परिश्रमी। फ्रेंड्स यहाँ पे गलत लिखा, आप लोग परिश्रमी सही कर लीजिएगा। और परिश्रमी शब्द का विलोम शब्द यानी Antonyms आलसी होता है। इसके बाद बीसवें नंबर पर अधक। अधक का विलोम शब्द न्यून होता है। इक्कीसवां आदान। आदान का उल्टा यानी आदान का विलोम शब्द प्रदान। इसके बाद बाईसवें नंबर पर उर्वर यानी उर्वरा भूमि जिसे उर्वर कहते हैं, उसका ऊसर होता है। तेईसवां एक।
एक का विलोम शब्द अनेक होता है। चौबीसवां आलस्य। आलस्य का विलोम शब्द स्फूर्ति होता है। एक बार फिर से रिपीट कर देना हूँ फ्रेंड्स। उत्थान। उत्थान का विलोम शब्द पतन। आग्रह, दुराग्रह। एकता, अनेकता। अनुज, अग्रज यानी अनुज का अग्रज। आकर्षण का विकर्षण। इसके बाद उद्यमी का आलसी, परिश्रमी का आलसी, अधक का न्यून यानी अधक का विलोम शब्द न्यून, आदान का प्रदान, उर्वर का ऊसर, एक का अनेक, आलस्य का स्फूर्ति होता है। इसके बाद पच्चीसवें नंबर पर अर्थ का अनर्थ यानी अर्थ शब्द का विलोम शब्द यानी विपरीत शब्द अनर्थ होता है। नगद का उधार यानी फ्रेंड्स नगद शब्द का विलोम शब्द उधार होता है। इसके बाद सत्ताईसवें नंबर पर उपस्थित। उपस्थित का अनुपस्थित यानी उपस्थित शब्द का विलोम शब्द अनुपस्थित होता है। अट्ठाईसवें नंबर पर सफल। सफल का विलोम शब्द असफल होता है। इसके बाद सक्रिय। सक्रिय शब्द का विलोम शब्द निष्क्रिय होता है। तीसवें नंबर पर शीत। शीत का विलोम शब्द उष्ण होता है। इकतीसवें नंबर पर शयन। शयन का विलोम शब्द जागरण होता है। बत्तीसवां वर्ड यानी बत्तीसवां शब्द विधवा। फ्रेंड्स विधवा शब्द का विलोम शब्द सधवा या फिर साधवा होता है। तैंतीसवें नंबर पर विधि। विधि का विलोम शब्द निषेध। चौंतीस क्षणिक। क्षणिक का विलोम शब्द शाश्वत होता है। क्षणिक का मतलब पल भर के लिए, शाश्वत मतलब अनंत काल के लिए। इसके बाद पैंतीसवें नंबर पर हर्ष। हर्ष का विलोम शब्द शक होता है।
इसके बाद छत्तीसवें नंबर पर शुष्क। डियर फ्रेंड्स, शुष्क का विलोम शब्द आर्द्र होता है। फ्रेंड्स, मैं एक बार फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ। अर्थ का विलोम शब्द अनर्थ, नगद का उधार, उपस्थित का अनुपस्थित, सफल का विलोम शब्द असफल, सक्रिय का विलोम शब्द निष्क्रिय, शीत का विलोम शब्द उष्ण, शयन मतलब सोना का विलोम शब्द जागरण या फिर जागना, विधवा का विलोम शब्द साधवा या फिर साधवा, विधि का विलोम शब्द निषेध, क्षणिक का विलोम शब्द शाश्वत, हर्ष का विलोम शब्द शक और शुष्क का विलोम शब्द आर्द्र होता है। इसके बाद सैंतीसवें नंबर पर वरदान। डियर फ्रेंड्स, वरदान शब्द का विलोम शब्द अभिशाप होता है। इसके बाद अड़तीसवें नंबर पर रक्षक यानी रक्षा करने वाला। फ्रेंड्स, रक्षक का विलोम शब्द भक्षक होता है। इसके बाद उनतालीसवें नंबर पर रुग्ण यानी रोगी। रोगी का विलोम शब्द स्वस्थ होता है। इसके बाद चालीसवें नंबर पर मूक। मूक का विलोम शब्द वाचाल होता है। इसके बाद फ्रेंड्स इकतालीसवें नंबर पर सगुण। सगुण का विलोम शब्द निर्गुण होता है। इसके बाद बयालीसवां यश। यश का विलोम शब्द अपयश होता है। इसके बाद तिरालीसवें नंबर पर ठोस। फ्रेंड्स, सो ठोस का विलोम शब्द तरल, सॉरी ठोस का विलोम शब्द तरल होता है। इसके बाद चौवालीसवें नंबर पर बंधन यानी बांधना यानी बंधा हुआ। बंधन का विलोम शब्द मुक्ति होता है यानी आज़ादी होता है। इसके बाद पैंतालीसवें नंबर पर नूतन। नूतन का मतलब नया। इसका विलोम शब्द पुरातन होता है यानी पुराना होता है। इसके बाद छियालीसवें नंबर पर निरक्ष। फ्रेंड्स, निरक्ष का विलोम शब्द रसाक्षर होता है। इसके बाद सैतालीसवें नंबर पर सुलभ। सुलभ का विलोम शब्द दुर्लभ होता है। अड़तालीसवें नंबर पर क्रय। क्रय मतलब खरीदना, उल, उसका उल्टा यानी विपरीत शब्द विक्रय होता है। विक्रय यानी बेचना। इसके बाद फ्रेंड्स फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ। वरदान। वरदान का विलोम शब्द अभिशाप, रक्षक का भक्षक, रुग्ण का स्वस्थ, मूक का वाचाल, सगुण का विलोम शब्द निर्गुण, यश का अपयश, ठोस का तरल, बंधन का विलोम शब्द मुक्ति, नूतन का विलोम शब्द पुरातन, निरक्ष का विलोम शब्द रसाक्षर, सुलभ का विलोम शब्द दुर्लभ, क्रय का विलोम शब्द विक्रय होता है। इसके बाद फ्रेंड्स उनचासवें नंबर पर कृतज्ञ। डियर फ्रेंड्स, कृतज्ञ का विलोम यानी विपरीत या उल्टा शब्द कृतघ्न होता है। इसके बाद पचासवें नंबर पर मोक्ष। फ्रेंड्स, मोक्ष का विलोम शब्द बंधन होता है। इक्यावन यानी इक्यावनवें नंबर पर सौभाग्य। फ्रेंड्स, सौभाग्य का विलोम शब्द दुर्भाग्य होता है। इसके बाद बावनवें नंबर पर सरस। सरस का विलोम शब्द नीरस होता है यानी नीरस होता है। तिरपनवें नंबर पर मितव्यय। मितव्यय का विलोम शब्द अपव्यय होता है। चौवनवें नंबर पर निंदा। निंदा का विलोम शब्द स्तुति होता है। इसके बाद निंदा के बाद घात। घात का विलोम शब्द प्रतिघात होता है। छप्पनवें नंबर पर संक्षेप। संक्षेप का मतलब संक्षेप में यानी छोटे से में सब कुछ समेटना। इसका विलोम शब्द विस्तार होता है यानी विस्तार से किसी चीज़ को बताना। इसके बाद संतावन नंबर पर मौखिक यानी मुंह के द्वारा यानी मुंह से बोलकर बताना, उसका विलोम शब्द लिखित होता है यानी लिख कर बताना। इसके बाद अंठावनवें नंबर पर सुगंध यानी अच्छी खुशबू, अच्छी खुशबू का विलोम शब्द दुर्गंध यानी बदबू होता है। इसके बाद सजीव, सजीव का विलोम शब्द निर्जीव होता है। साठवें नंबर पर घृणा, घृणा का विलोम शब्द प्रेम होता है। फ्रेंड्स, फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ। कृतघ्न, कृतघ्न का विलोम शब्द कृतज्ञ होता है। मोक्ष का बंधन, सौभाग्य का दुर्भाग्य, सरस का नीरस, मितव्यय का अपव्यय, निंदा का स्तुति, घात का प्रतिघात, संक्षेप का विस्तार, मौखिक का विलोम शब्द लिखित, सुगंध का विलोम शब्द दुर्गंध, सजीव का विलोम शब्द निर्जीव होता है। और साठवें नंबर पर घृणा का विलोम शब्द प्रेम होता है। इसके बाद फ्रेंड्स, इस लिस्ट में मेरे पास एक सौ नवासी विलोम शब्द हैं। इस वीडियो में मैं आपको साठ करवा रहा हूँ। इसके बाद की वीडियो में मैं इकसठ से करवाऊँगा। फ्रेंड्स, अगर आप सभी को वीडियो पसंद आए लाइक करें, शेयर करें, साथ ही साथ कमेंट करें कि आपको वीडियो कैसी लगी। और फ्रेंड्स, अगर आप RB Campus चैनल पर नए हैं या फिर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन यानी घंटी के बटन को ज़रूर दबाएं, जिससे कि इस चैनल पर आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। मिलते हैं अगले वीडियो में। आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।